नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में हम लोग ठनका वज्रपात से बचाव हेतु aapda prabandhan vibhag bihar sarkar द्वारा एक mobile app डेवलप किया गया है जिसका नाम है इंद्रवज्र, उसके बारे में बताएंगे। पिछले दिनों आपने सुना होगा कि ठनका से, वज्रपात से बिहार में कई लोगों की मृत्यु हो गई। तो इससे कैसे बचा जा सकता है, क्या करना है डू एंड क्या नहीं करना है डोंट, इसके बारे में हम बताएंगे। और mobile app के बारे में बताएंगे कि इसके लिए जो bihar sarkar ने इंद्रवज्र ऐप, जिससे आप 40-45 मिनट पूर्व अलार्म आपको मिल जाएगा, चेतावनी मिल जाएगी ऐप के माध्यम से कि वज्रपात होने वाला है। 20 किलोमीटर के रेंज में ये आपको अलर्ट कर देगा कि 20 किलोमीटर के रेंज में कहाँ, लाइटनिंग होने वाला है, कहाँ बिजली, ठनका, बिजली चमकने की संभावना है, ये आपको चेतावनी बता देगा। बिजली चेतावनी के लिए अलर्ट ऐप है जिसका नाम है इंद्र वज्र। तो इसको हम लोग कैसे इंस्टॉल करेंगे, कैसे यूज करेंगे, कैसे अलार्म आएगा हमें, इसके, इसका डिटेल हम इस वीडियो में बताएंगे। इसलिए आप इस वीडियो को पूरा देखें, अपने दोस्तों के बीच शेयर, लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के बीच शेयर करें ताकि लोग भी इसके बारे में अवेयर हो सकें। तो सबसे पहले हम लोग चलते हैं गूगल प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर में आप सर्च कीजिए इंद्र वज्र, ठीक है। तो देखिए इंद्र वज्र करके आ गया इंद्रवज्र, इसको आप इंस्टॉल कर लीजिए। इंस्टॉल हो रहा है गूगल प्ले स्टोर से। ग्यारह दशमलव इकतालीस एम बी का यह फाइल है, ए पी के फाइल है, गूगल प्ले स्टोर पे उपलब्ध है। चलिए ओपन कर लेते हैं। इंस्टॉल हो गया है, ओपन पे टच करें। देखिए लिखा हुआ है bihar sarkar aapda prabandhan vibhag। तो सबसे पहले मांग रहा है कि आप अपना मोबाइल नंबर डालिए, तो मैं अपना मोबाइल नंबर डाल देता हूँ यहाँ पे। आप अपना नंबर डालेंगे और मोबाइल सत्यापित करें पे टच कीजिए तो ओ टी पी एक आ जाएगा, ठीक है। ऑटोमेटिक ओ टी पी रीड कर लेगा। Successful, your mobile number has been successfully verified. Allow कर दीजिए, आपके रिसोर्सेज को एक्सेस करना चाह रहे हैं। देखिए अब यहाँ पे आप देख रहे हैं लाइटनिंग है, मैप है, सैटेलाइट व्यू है, चेतावनी, पल्सेराड, डी टी ए, लाइटनिंग के बारे में हम देख रहे हैं, मैप है दिया हुआ, सैटेलाइट व्यू भी है, ठीक है। दोनों व्यू आप देख सकते हैं। देखिए अब है कि यहाँ से मैप व्यू में जा सकते हैं, सैटेलाइट व्यू में भी जा सकते हैं, वर्तमान मौसम के बारे में देखिए यहाँ पे अपडेट यहाँ से आपको मिल सकता है कि ह्यूमिडिटी कितना है, बाइंड स्पीड कितना है, सारा मिल जाएगा। पूर्वानुमान भी यहाँ से आप देख सकते हैं कि आज का टेम्परेचर कितना रहेगा, ठीक है, चांस ऑफ स्टॉर्म कितना है वो भी यहाँ पे दिया हुआ है, कल कितना रहेगा, अगले सोमवार मंगल, इस तरह से टोटल यहाँ पे दिया हुआ है। वर्तमान मौसम देख सकते हैं, करंट मौसम देख सकते हैं, मैप में देख सकते हैं। यहाँ पे हमारा लोकेशन यहाँ बता देगा, देखिए ये आपका लोकेशन है और इसके आसपास अभी कोई खतरा नहीं है लाइटनिंग का, तो नहीं दिखा रहा। अगर लाइटनिंग का खतरा होगा तो यहाँ पे दिखा देगा। और ये मैप व्यू है, आप चाहें सैटेलाइट व्यू तो सैटेलाइट व्यू पर टच कर दीजिए। देखिए मेरा लोकेशन है ब्लू वाला है और अभी कोई यहाँ पे अलर्ट नहीं है, खतरा नहीं है। जब भी अलर्ट होगा लाइटनिंग का तो 40 से 45 मिनट पूर्व यह आपको अलर्ट भी दे देगा और ऐप के थ्रू आप देख भी सकते हैं। यहाँ सेटिंग्स भी है, क्या करें और क्या ना करें उसके बारे में भी इसमें दिया हुआ है। भाषा आप सिलेक्ट कर सकते हैं, ऐप को शेयर कर सकते हैं। यहाँ पे शेयर कर, शेयर का जो दिया हुआ आइकन उस पर क्लिक करके आप दोस्तों के बीच में व्हाट्सएप के माध्यम से, सोशल मीडिया के माध्यम से इसको शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, प्रचारित करें। भाषा भी चयन कर सकते हैं, दो भाषा में उपलब्ध है, अंग्रेजी, हिंदी, जिसमें आप कंफर्टेबल हो उसको सेलेक्ट कर। मैंने हिंदी सेलेक्ट कर रखा है। तो ये सेटिंग में जाके इतना चीज़ आप कर सकते हैं। और इसमें ये भी दिया हुआ है कि आपको देख लें क्या करें और क्या ना करें, इसके बारे में भी दिया हुआ है, डूज एंड डोंट्स। यदि आप खुले में हो तो शीघ्र अतिशीघ्र किसी पक्के मकान में शरण ले, ये कह रहा है कि आपको करना चाहिए। सफ़र के दौरान अपने वाहन में ही बने रहें, समूह में न खड़े होकर बल्कि अलग अलग खड़े रहें। यदि आप जंगल में हो तो बौने एवं घने पेड़ों के शरण में चले जाएं। धातु से बने कृषि यंत्र, डंडा आदि से अपने को दूर कर दें। आसमानी बिजली के झटके से घायल होने पर पीड़ित व्यक्ति को तत्काल नज़दीकी प्राथमिकी चिकित्सा केंद्र पीएचसी ले जाने की व्यवस्था की जानी चाहिए। स्थानीय रेडियो और अन्य संचार साधनों से मौसम की जानकारी हमेशा प्राप्त करते रहें। यदि आप खेत खलियान में काम कर रहे हैं, कोई किसान बंधु खेत खलियान में काम कर रहे हैं और किसी सुरक्षित स्थान को शरण नहीं ले पाए हों, अब खुला पूरा खेत है, वहाँ पे मान लीजिए कोई बिल्डिंग नहीं है, मजबूत बिल्डिंग नहीं है, तो उनके लिए क्या है कि वो वहीं पे रुक जाएं। दोनों पैर के नीचे सूखी लकड़ी जैसे कुछ चीज़ रख ले, प्लास्टिक रख ले, बोरा लिख रख ले, मैंने जो कुचालक हो उसको रख ले, सूखे पत्ते को रख ले, दोनों पैर को आपस में सटा ले, दोनों हाथों को घुटने पर रखकर अपने सिर को जमीन की तरफ यथासंभव झुका ले और सिर को जमीन से न सटने दे, इस बात को ध्यान रखिए। और जमीन पर कभी मत लेटे। यह है कि आपको क्या करना चाहिए वज्रपात से बचने हेतु, क्या न करें। खिड़कियां, दरवाजे, बरामदे के समीप छत समीप तथा छत पर न जाएं, तालाब और जलाशय के समीप न जाएं, बिजली के उपकरण या तार के साथ संपर्क से बचें व बिजली के उपकरणों को बिजली से के संपर्क से हटा दें। ऐसी वस्तुएं जो बिजली की सुचालक हो उनसे दूर रहे। पहले बताया कि जो सुचालक है उनसे दूर रहना, कुचालक जैसे लकड़ी है ये सबको आप छू सकते हैं, उस पर आप सरल ले सकते हैं।
बाइक, बिजली या टेलीफोन का खंभा, तार का बड़ा मशीन आदि से दूर रहें। ऊंचे इमारत वाले क्षेत्रों में शरण नहीं लें। साथ ही बिजली एवं टेलीफोन के खंभे के नीचे कदापि शरण नहीं लें। बिजली है, टेलीफोन का खंभा हो तो उसके नीचे आपको शरण नहीं लेना है, क्योंकि ऊंचे वृक्ष, ऊंची इमारतें एवं टेलीफोन बिजली के खंभे पे ये जो बिजली का जो बिजली को अट्रैक्ट करता है, आकर्षित करती है अपनी ओर, इसके कारण खतरा हो सकता है। पैदल जा रहे हो तो धातु की डंडी वाले छतों का प्रयोग ना करें, उपयोग ना करें। यदि घर में हो तो पानी का नल, फ्रिज, टेलीफोन आदि को न छुए। तो ये दिया हुआ है कि आपको क्या करना चाहिए और क्या करना चाहिए बचने के लिए। ठनका को तो आप नहीं रोक सकते, वज्रपात को तो नहीं रोक सकते, लेकिन कुछ सावधानियां हैं, कुछ गाइडलाइन है जिसको आप फॉलो करके इससे बच बच सकते हैं। तो ये आप देख सकते हैं। तो सेटिंग्स में आपने ये देख लिया, भाषा चेंज कर सकते हैं और ये मैप देखते रहे खोल के आप, सैटेलाइट व्यू और मैप भी दोनों व्यू देख सकते हैं, पूर्वानुमान मौसम विभाग देख सकते हैं। तो आप इस ऐप को ज़रूर इंस्टॉल कर लें, अपने दोस्तों के बीच ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ज़्यादा लोग लाभान्वित हों, बच सकें और जानकारी प्राप्त कर सकें। तो दोस्तों इस आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अगले वीडियो में फिर हम आप आपके साथ आपके पास एक और नया ऐप के बारे में लेकर जानकारी लेकर आएंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। आप हमारा चैनल IT गुरु को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।